मैं आपके साथ मनोज वर्मा और इस वीडियो के अंदर मैं आपको यह बताऊंगा कि एलेक्स बिलू API सेटप कैसे करें सबसे पहले इन शॉट मैं आपको बता देता हूं आपको हमारी वैबसाइट प्राना है जिसका नाम है nextlevel.bot.com और यहां के आपको login कर लेना, first step आपका यह होगा, second step आपका यह होगा, आपको यह इस वीडियो के description में आपको यह page का link मिलेगा, आपको यह पूरा mail यहां से लेके यहां तक copy कर लेना है, इस mail के अंदर आपको बस थोड़ा सा change करना है, यहां पर अपनी client ID डालनी है और यहा mail ID पर आपको send कर देना है, जब आप इस mail ID पर send कर दोगे, तो Alex Blue से आपको mail आएगा, कि आपकी client ID यह है, और secret ID यह है, और उस पर हमने यह वाला redirect URL set कर दिया, जब आपको mail आजाता है, उस mail को open करना है, mail को open करने के बाद आपको यहां पर click करना है, जैसे मैंने click करा और number पर API credential दिखेगा, आपको इहां पर click करना है, जैसे आप इहां पर click करोगे, आपको उपर की सारे option दिखेंगे, यह एक, दो, तीन, चार, पांच, यह छे के छे broker दिखेंगे, आप जिस broker की API आइड करना चाते हो, उसके आगे click करना है, जैसे मैं Alex Blue की API आइड करना चाता आपके client idea, आपकी API की होती है, Alex Blue की तरफ से, वो आपको आइड करनी है, उसके बाद आपको इहां पर secret की आइड करनी है, वो भी आपके mail में होगी, add करने के बाद, save पर click करना है, जैसे आप save पर click करोगे, यह आपका नीचे आ जाएगा कुछ इस तरीके से, इसके पीछे Alex Blue, Alex Blue की API है, अब आपको एक चीज़ धान रखनी है, यह safe जब होगा जब आपने next level board पर 499 की payment कर रखी होगी, अगर आपने payment नहीं कर रखी होगी, तो आप add नहीं कर पाओगे, उसके लिए आप membership के page पर जाएगी, पहले membership buy कर जाएगी, उसके बाद API add कर पाओगे, जब आप API add कर लोगे, तो उसके बाद आपको activate पर click करना है, तो मैंने पहले से API add कर रखी है, तो मैं इसे delete मार देता हूँ, आपको दिखा देता हूँ, तो मैं आपको API activate पर click करना है, तो कहा गहीं यह रहा, Alex Blue की API मेरी यहाँ पर add है, आप देख सकते हो, मैंने इसको नाम दे रखा Alex Blue बनोज और Alex Blue की API है, तो आपको यह कुछ इस तरीके से show हो रहा था, महाँ पर इस तरीके से आपको activate पर click करना है, यह तो थी अवी तक one time process, एक बार starting में आपको यह करना होता है, पर daily आपको API connection करना होता है, और daily API connection करने के लिए आपको क्या करना होता है, मैं बता दिल करता है, ट्रेडिंग करने से पहले एक बार API connection कर लीजिए, उसके बाद हो पूरे दिन तक आप PC को बंद भी कर देंगे, आपके order जाते रहेंगे, तो API connection करने के लिए आप connect पे click करोगे, जैसे connect पे click करोगे, यह आपकी client ID और password बांगेगा, तो मैं जड़ा अपना password का profile खोल लेता हूं, और मैं यहाँ पर client ID और password लाने की कोशिश करता हूं, तो मैं यहाँ पर client ID दाली, और यहाँ पर password दाला, यह जब माँगेगा एक चीज़ और बता दू, अगर मैंने इनका terminal login नहीं कर रखा, जो इनका web, जहाँ पर यह trade कराते हैं, LS Blue वाले, अगर मैंने login login कर रखा होता है, तो direct connect हो जाती है, पर इसलिए मांग रहा है कि मैंने login नहीं कर रखा, तो मैं sign up पे click कर देता हूं, जैसे sign up पे click करूँगा, यह 2FA मांग रहा है, मैंने 2FA दे दिया, और submit पे click करा, जैसे मैं submit पे click करूँगा, तो मेरे सामने कुछ इस तरीकी का पीज connect हो गई है, अब मैं order दाल सकता हूं, daily बस मुझे इससे API connect करनी है, पर अगर इसके बदले कोई error आता है, तो कहीं न कहीं fault है, और Alex Blue के अंदर बहुत बाहर error आते हैं, जब भी आप new API लेके आते हो, तो उनकी तरफ से redirect URL set नहीं होता, और आपको mail देते हैं, कि आपका set हो ग जाएगा उस link को copy open करके आप इस format को copy करके उन्हें mail कर दिए, thank you for watching this video and bye